दोस्तों, अगर आप एक आधार सेंटर ओपन करना चाहते हैं जिसमें कि आधार Enrollment या फिर करेक्शन का काम करना चाहते हैं, आप लोगों को ये सुविधाएं प्रदान करना चाहते हैं, या फिर आप किसी भी तौर पर UIDAI के साथ में Enrollment Operator या फिर Supervisor के तौर पे काम करना चाहते हैं, तो आपको ये सारे काम करने के लिए सबसे पहले nseit का जो एग्ज़ाम होता है, जिसमें कि आपको इस तरीके का कुछ सर्टिफिकेट इशू किया जाता है, इसको क्वालिफाई करना होता है, जिसके बाद में ही आप Enrollment Operator या फिर Supervisor के तौर पर काम कर पाते हैं, एक आधार सेंटर को प्राप्त कर पाते हैं। तो ये जो एग्जामिनेशन का प्रोसेस है, इसको लेकर के UIDAI ने एक बहुत बड़ा बदलाव किया है, जिसमें कि इसका जो एग्जामिनेशन का प्रोसेस है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। तो आज के इस video में हम इसी अपडेट के बारे में जानने वाले हैं कि UIDAI ने क्या बदलाव किए हैं, आप किस तरीके से एग्जामिनेशन होने वाला है, कैसे आप Enrollment Operator Supervisor बन पाएंगे, किस तरीके से आधार का काम ले पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आधार कार्ड की official website पर आ जाना है और इसके बाद में इकोसिस्टम के सेक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में इस पेज में नीचे की तरफ आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग मटेरियल का, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद में इस पेज में आएंगे तो यहाँ पर UIDAI का जो भी एग्जामिनेशन प्रोसेस होता है उसके बारे में बताया जाता है, जिसमें कि आप इस पेज में नीचे की तरफ आएंगे। जो पहले एग्जामिनेशन का प्रोसेस था 2019 के हिसाब से होता था, लेकिन अभी जो इसमें है बदलाव हो चुका है, जो कि आप देखेंगे new test structure applicable from tenth January 2022। तो यहाँ पर नीचे की तरफ इसमें देखेंगे कि UIDAI की तरफ से दो यहाँ पर हैंडबुक इशू की गई हैं। New test structure for CPMP operator cum supervisor CELC operator certification applicable from 1st January 2022। तो यहाँ पर जो न्यू टेस्ट का स्ट्रक्चर है 1 जनवरी 2022 से ये लागू हो चुका है। किस तरीके से एग्जामिनेशन होगा जानना है तो इंग्लिश के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर इस pdf को आपको ओपन कर लेना है। एग्जामिनेशन का नया प्रोसेस किस तरीके का रहने वाला है, ट्रेनिंग कंटेंट कहाँ से आपको मिलेगा, किस तरीके के क्वेश्चन आंसर आएंगे और क्या प्रोसेस रहने वाला है उसके बारे में आपको बताया गया है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर Link दिया गया है, इस Link के थ्रू आप जो है अपना ट्रेनिंग मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसी के साथ में आपको यहाँ पर बताया गया है कि अब जो नए कैंडिडेट एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे उन सभी को एग्जामिनेशन के लिए जाने के लिए सबसे पहले तो 15 फरवरी 2019 के बाद में इंटरनेट के माध्यम से डाउनलोड किया हुआ आधार, चाहे तो ब्लैक एंड व्हाइट हो या फिर कलर हो, वो प्रिंट करके लेकर के जाना होगा।
इसी के साथ में नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर टेस्ट का स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, कहाँ से क्वेश्चन को पिक किया जाएगा, किस तरीके से क्वेश्चन पेपर आपका डिजाइन किया जाएगा उसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर चैप्टर का नाम दिया गया है, किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन होते हैं, कितने क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे उनके बारे में बताया गया है और कितना ड्यूरेशन आपको मिलेगा, कितना टाइम मिलेगा उन क्वेश्चन को हल करने के लिए। इसी के साथ में टोटल मार्क्स कितने मिलने वाले हैं यहाँ पर वो भी आपको इंफॉर्मेशन दी गई है। तो इस सीट में आप नीचे की तरफ आएंगे, टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसी के साथ में आपको 120 मिनट का टाइम दिया जाएगा, यानी कि 2 घंटे का टाइम मिलने वाला है। तो नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर कुछ और भी इंफॉर्मेशन दी गई है। तो सबसे पहले तो आप सभी को बताया गया है कि Enrollment Operator या फिर Supervisor का एग्जाम देने के लिए अब आपको 120 मिनट यानी कि 2 घंटे का आपको टाइम मिलने वाला है और 100 मार्क्स का टोटल पेपर होने वाला है। इसी के साथ में कोई भी कैंडिडेट जो 55 से ऊपर मार्क लेकर के आता है, 55 मार्क से ऊपर लेकर के आता है, वो ECMP Operator cum Supervisor का सर्टिफिकेट पा सकेगा। इसी के साथ में कोई भी कैंडिडेट जो 55 मार्क्स से नीचे लेकर के आता है वो कैंडिडेट यहाँ पर पूरी तरीके से फेल हो जाएगा, उसको कोई भी सर्टिफिकेशन नहीं दिया जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। पहले क्या था कि पहले आप सभी लोग अगर 77 से ऊपर मार्क लेकर के आते थे तो आप सभी लोग Enrollment Supervisor बनते थे और 65 नंबर से ऊपर अगर आप मार्क लेकर के आते थे तो आप सभी लोग ऑपरेटर का सर्टिफिकेट प्राप्त कर पाते थे। लेकिन यहाँ पर नए प्रोसेस में ये जो प्रोसेस है वो खत्म कर दिया गया है। दोनों ही लोगों के लिए जो एग्जामिनेशन है वो पूरी तरीके से सेम कर दिया गया है। 55 मार्क के आंसर आप सभी को देने होंगे, तभी आप Enrollment Operator या फिर Supervisor का सर्टिफिकेट पा सकेंगे। इसी के साथ में कोई भी ऐसा ऑपरेटर है जो कि वो टेस्ट में प्रेजेंट नहीं हो पाता है, वो टेस्ट में उस दिन नहीं जा पाता है या फिर फेल हो जाता है, तो वो अपना रीटेस्ट भी दे सकेगा, जिसमें कि रीटेस्ट की एक फीस यहाँ पर डिसाइड की गई है। उतनी फीस का पेमेंट करके वो दोबारा से टेस्ट में बैठ सकता है, दोबारा से एग्जाम भी दे सकेगा। इसी के साथ में जो चाइल्ड Enrollment Operator होते हैं उनके लिए भी नीचे की तरफ बताया गया है, उनका जो क्वेश्चन पेपर है उसको हल करने के लिए टोटल 50 मिनट का टाइम मिलने वाला है। और कोई भी कैंडिडेट जो मिनिमम 19 नंबर लेकर के आता है तो वो चाइल्ड Enrollment Operator के तौर पे काम कर सकेगा। यहाँ पर ये मेंशन आप देख सकते हैं। और कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर भी 19 से नंबर कम अगर लेकर के आता है तो अगेन यहाँ पर फेल हो जाएगा, उसको दोबारा से सर्टिफिकेशन करने के लिए एग्जामिनेशन को फिर से कंडक्ट करना होगा, जिसके लिए रीटेस्ट की फीस पेमेंट करके वो दोबारा से यहाँ पर भी एग्जामिनेशन में बैठ सकता है।
तो यहाँ पर ये जो एग्जामिनेशन है ये UIDAI ने जो नया पोर्टल डिज़ाइन किया है जिसमें कि आप सभी लोग सेल्फ लर्निंग कर सकते हैं, उस पोर्टल को मद्देनजर रख करके यहाँ पर डिज़ाइन किया है। यहाँ पर अगर आप चाहें तो इसमें जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका एक क्वेश्चन बैंक पूरा ही डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिए आपको अगेन होम पेज पर ही आ जाना है। ट्रेनिंग मटेरियल मिल जाएगा जहां से आप सभी से क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे। तो यहां पर आप देखेंगे new question bank for supervisor operator certification exam, यहां पर जो 510 क्वेश्चन का बैंक है वो आपको दिया गया है। इसी के साथ में 75 क्वेश्चन का बैंक यहां पर ये दिया गया है। ये question bank Hindi, English, Assam, Bengali, Gujarati कई सारी लैंग्वेज में दिया गया है। तो जिस भी लैंग्वेज में आप इस क्वेश्चन बैंक को रीड करना चाहें इस लिंक पे क्लिक करना है। तो आपके सामने एक पूरी ही क्वेश्चन बैंक की pdf डाउनलोड हो जाती है, जिसमें कि यहाँ पर चैप्टर का नाम लिखा हुआ है, किस चैप्टर से क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन का जो प्रश्न है यहाँ पर बताया गया है और उसके जो ऑप्शन है जो कि यहाँ पर उसके जो आंसर हैं, कई सारे आंसर आप सभी को देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये आंसर दिए गए हैं जिसमें से इसका जो राइट आंसर है उसको भी यहाँ पर दर्शाया गया है। यहाँ पर आंसर के सेक्शन में आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस pdf में आप पहले प्रिपेयर कर सकते हैं कि कहाँ से क्वेश्चन आंसर आप सभी से पूछे जाएंगे। और यहाँ पर ये जो क्वेश्चन बैंक है आप पूरा ही एक बार अगर आप देख लेते हैं तो UIDAI का जो एग्ज़ाम है उसको आप अच्छे तरीके से क्वालिफाई कर लिए जाएंगे। तो यहाँ पर nseit का जो एग्ज़ाम होता है वो एग्ज़ाम कैसे होता है, उसके लिए कैसे आपको अप्लाई करना है, उसका हम नेक्स्ट video लाने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिससे कि आप सभी लोग हमारा वो video मिस ना करें। तो आज के लिए हमें इजाज़त दीजिए। आशा करता हूँ आज की video आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। इस video को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। जो भी Enrollment Operator Supervisor के तौर पे काम करना चाहते हैं उनके साथ में ये video शेयर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए video में, तब तक ले गुड बाय, जय हिंद।